का है पर्सनल प्रणावन जिसे हम हिंदी में पुरू स्वाचक सर्वनाम भी कहते हैं तो चलिए हम पुरू स्वाचक सर्वनाम और पर्सनल प्रणावन को देखते हैं पर्सनल प्रणावन क्या होता है वे प्रणाउन जो तीनो पर्ण जैसे फिर्स पर्स पर्स भी अर्श होते हैं वो कौन से प्रणाउन कहलाते हैं वो पर्सनल प्रणाउन कहलाते हैं देके यह लेखा हुआ है थे इस्टेझथ for the speaker आई, मी, आस, वी, पर्सन spoke to you and the third person example, he, him, she, her and it ठीक है तो first person हमारे क्या हो गए I, me, us, we और second person हमारा you होता है और third person होता है he, him, she, her and it Personal pronoun can replace an object position and nouns that name people in the subject There are three person जैसे कि मैंने आपको पहले बताया इसमें तीन person होते हैं एक होता है first person, second person और third person आप देखिए